नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। mukhya sevika से आयोग के द्वारा एक और नया अपडेट दे दिया गया है। mukhya sevika एग्जाम आपका होने वाला है और इससे रिलेटेड कुछ त्रुटियां जो पाई गई थी बच्चों के फॉर्म में, उन्हें बताया गया था कि जो नौ सौ उनतालीस बच्चे हैं जिनमें कहीं ना कहीं जेंडर की गलती हुई है, फीमेल की जगह मेल हो गया है, तो उन्हें बुलाया गया था कि अपने जो डॉक्यूमेंट है वो लेकर आप आयोग आइए और वहां पर आप वैलिड डॉक्यूमेंट अपना दिखाइए और उसे सही करा लीजिए। तो बच्चे इतने लापरवाह कि सोच रहे थे ऐसे हो जाएगा, हमें भी मौका मिलेगा। तो साफ-साफ वहां लिखा हुआ था कि अगर आपको जो गिवन डेट दिया था, जो बच्चे पहुंचे हैं उनका तो सही हुआ, जो नहीं पहुंचे उनका पूर्णतः निरस्त कर दिया गया है। तो यहां साफ-साफ बोला गया है कि जो डेट दिया गया था आपको, वो डेट क्या था, सोलह, यहां पर तो आपको कट ऑफ निकाली गई थी अट्ठाईस आठ से लेकर उनतीस आठ तक, ये बोला गया, सूचना अंकित की गई है दिनांक अट्ठाईस आठ अथवा उनतीस आठ को स्वयं के महिला होने के संबंध में शपथ पत्र के साथ अपने दावे को पुष्टि संबंधित अभिलेखी साक्ष्य प्रमाण पत्र, चिकित्सा प्रमाण पत्र, फोटो युक्त पहचान पत्र, ये सब आपको लेके जाना था। तो यहां पर जो बच्चे गए थे, कितने बच्चे गए, नौ सौ उनतालीस में मात्र चार लोग पहुंचे थे अपना सही कराने, मात्र चार लोग पहुंचे हैं। उन चार लोगों का रोल नंबर यहां पर दे दिया है आयोग ने और कहा है कि यही लोग मेंस के लिए, मतलब जो आपका एग्जाम होने वाला है वही सिर्फ मेंस दे पाएंगे, बाकी आपके नौ सौ कितने पैंतीस लोग जो बचे इनको निरस्त किया जाता है, इनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। ठीक है, ये आपके एग्जाम मेंस एग्जाम नहीं देंगे, इनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। भाई जिनका था कम से कम सीरियस तो हो जाना चाहिए था, इतना भी अनसीरियस नहीं होना चाहिए। कितना जीरो नंबर कट ऑफ गया, बस आप एक छोटी सी गलती के वजह से अब आप एग्जाम से बाहर हो गए, अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि डेट निकल चुकी है। ठीक है, तो बस चार बच्चों ने सही कराया, बाकी नौ सौ पैंतीस देख लेना भाई, जो नौ सौ पैंतीस वाले में होंगे उनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। तो अब बेफुजूल की फिर तैयारी क्यों करना, इन नौ सौ पैंतीस वाले में जितने लोग होंगे आगे का आप सोचिए। ठीक है, तो चलिए ऐसे ही कोई और सूचना मुझे प्राप्त होती तो मैं जरूर आऊंगा। किसी प्रकार की आपको समस्या है तो आप कमेंट में जरूर करिए, पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।